yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसानों के लिए सरकार ने दिया बड़ा अपडेट, तेरहवीं किस्त से पहले कर ले यह दो काम, नहीं तो पैसा नहीं मिलेगा। और कौन सा काम आपको करना है हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप भी एक किसान हैं तो फटाफट से आप इन दो कामों को निपटा लीजिए, नहीं तो आपको तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम का फ़ायदा उठा रहे देश के करोड़ों लोगों को फ़ायदा इसका मिल रहा है। अगर आप भी तेरहवीं किस्त का पैसा पाना चाहते हैं या लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दो काम करना अनिवार्य है। अगर आप ये ज़रूरी काम नहीं करते हैं तो आपके खाते में दो हज़ार रुपये नहीं डाले जाएंगे। सरकार ने जारी किया है आदेश। कृषि अधिकारियों और सरकार की ओर से आदेश जारी कर इस बारे में भी जानकारी दी गई है कि जिन भी किसानों ने ई के वाई सी और भूमि रिकॉर्ड का वेरिफिकेशन नहीं कराया है उन लोगों के खाते में यह पैसा ट्रांसफ़र नहीं होगा। इसके अलावा जिन लोगों ने ये दोनों चीज़ें अपडेट नहीं करा रखी है उनको भी बारहवीं किस्त का पैसा नहीं मिल रहा है। देखिए, अगर आपको अभी तक बारहवीं का पैसा भी नहीं मिला है तो उसका मुख्य कारण है कि एक तो आपने अपना एक ई के वाई सी नहीं कराया है, दूसरा आपने अपनी जो ज़मीन सीडिंग है वह नहीं कराई है, अपनी जो आपके पास भूमि है उसके रिकॉर्ड का वेरिफिकेशन नहीं कराया है और उन लोगों के खाते में अभी तक बारहवीं किस्त का पैसा भी नहीं आया है और इन्हें तेरहवीं किस्त का पैसा भी नहीं मिलने वाला है अगर यह दो काम नहीं कर सकते हैं। कैसे करा सकते हैं ई के वाई सी? देखिए, अगर अभी तक आपने ई के वाई सी नहीं कराया है तो इसके लिए आप official website P M Kisan dot G O V dot in पर जाना होगा। इसके बाद फॉर्मर कॉर्नर वाले सेक्शन में ई के वाई सी पर क्लिक करना होगा। अब आपको अपनी सारी डिटेल एंटर करने के बाद ओ टी पी डालना होगा। ओ टी पी एंटर करते ही आपकी के वाई सी हो जाएगी। देखिए, इस तरीके से तो आप अपने मोबाइल से कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर इन झंझट से बचना है तो आप सीधे सी एच सी सेंटर में जाइए और वहाँ से अपनी के वाई सी कराइए और वहाँ से आपसे कुछ शुल्क लिया जाएगा, पचास रुपये के लगभग वे के वाई सी सेंटर वाले लेते हैं। तो आप वहाँ पर जा कर के अपनी के वाई सी अवश्य कराएं। लैंड रिकॉर्ड का वेरिफिकेशन कराना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आपने लैंड रिकॉर्ड का वेरिफिकेशन नहीं करवाया है तो उसको तुरंत करवा लें। आप क्षेत्र के पटवारी या जिला ब्लॉक के कृषि अधिकारी से संपर्क करके इसको करवा सकते हैं। देखिए, अब जो एक समस्या और किसानों के सामने आ रही है वह है कि आपकी भूमि का वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है। तो अगर आपकी भूमि का वेरिफिकेशन नहीं होगा तो आपको भी किस्त नहीं मिलेगी। तो इसके लिए आप अपने पटवारी से संपर्क करें या अपने कृषि अधिकारी से संपर्क करके अपनी ज़मीन का वेरिफिकेशन अवश्य कराएं। कब जारी हो सकती है तेरहवीं किस्त? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की अगली किस्त जल्दी आने वाली है। बता दें कि इस योजना के तहत किसानों को साल की पहली किस्त अप्रैल से एक अप्रैल से इकतीस जुलाई के बीच दी जाती है। वहीं दूसरी किस्त एक अगस्त से तीस नवंबर के बीच दी जाती है। वहीं तीसरी किस्त का पैसा एक दिसंबर से इकतीस मार्च के बीच में ट्रांसफ़र किया जाता है। इस हिसाब से दिसंबर में किसानों के खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की तेरहवीं किस्त का पैसा आ सकता है। देखिए, जो पिछले रिकॉर्ड की देख करके बात किया जाए तो महीने में किसानों के खाते में किस्त का पैसा आ सकता है एक दिसंबर से लेकर के इकतीस मार्च के बीच बीच में कभी भी किसानों के खाते में पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है, जा सकता है। अगर पिछले रिकॉर्ड को देखें, जैसे कि पहली किस्त का जो पैसा आता है वह एक अप्रैल से इकतीस जुलाई, दूसरी किस्त का एक अगस्त से तीस नवंबर के बीच और तीसरी का एक दिसंबर से इकतीस मार्च के बीच में आता है। तो किसान सम्मान निधि की किस्त आपके खाते में एक दिसंबर से लेकर मार्च के बीच में कभी भी आ सकती है। तो दोस्तों, आप ये दो काम फटाफट करवा लीजिए। एक तो अपना ई के वाई सी करा लीजिए और अपने भूमि का वेरिफिकेशन अवश्य करा लीजिए अगर आपको भी तेरहवीं किस्त का दो हज़ार रुपये चाहिए तो, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा। जैसे कि कुछ किसानों को बारहवीं किस्त का पैसा नहीं मिले, मिला है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए।